हेलो फ्रेंड्स, तो एपिसोड थ्री आ चुका है। अगर आपने उससे पिछले एपिसोड नहीं देखा है तो यहाँ पर आई बटन में क्लिक करके देख सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम उसका जो फ्रंट का फ्रेम होता है लोको का और उसका जो बफर है वो बनाने वाले हैं। तो इसके लिए हमें इस तरह का एक टीन का टुकड़ा लेना है और उस टुकड़े को हमें अच्छे से सीधा करके उसके जो एजेस हैं उनको काट कर निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैं मार्क करके उसको बिल्कुल सीधा बना रहा हूँ। उसके बाद हमें उसका जो सारा मेजरमेंट है यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा। तो इसका मेजरमेंट जो भी है वो बहुत ही आसान है दोस्तों, वीडियो को आप लास्ट तक देखते रहिए, आप ये समझ सकते हैं। तो यहाँ पर अब हमें 6.5 सेंटीमीटर लेना है उसका जो विड्थ है। उसके बाद हमें एक सेंटीमीटर में उसका ऊपर वाला हिस्से को इस तरह से लेना है। तो एक सेंटीमीटर हमें उसको ऊपर की तरफ छोड़ना है क्योंकि बाद में हमें उसको फोल्ड भी करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर हमें तीन सेंटीमीटर लेना है, जो उसका जो लंबाई है नीचे की तरफ, तो वहां पर हमें तीन सेंटीमीटर में उसको काट देंगे। उसके बाद उसका जो एक्स्ट्रा जो पीस है यहाँ पर लगा हुआ है उसको भी हमें हटा लेना है। तो हमारा ये जो फ्रंट का फ्रेम है उसका पीस यहाँ पर बनकर रेडी हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने होल बना लिए हैं जिस तरह से लोको में सामने की तरफ होता है, और ऊपर दो होल बना है क्योंकि यहाँ पर हमें स्क्रू से उसको फ्रेम के साथ भी फिट करना है, लोको फ्रेम के साथ। तो यहाँ पर अब हमें नीचे से इस तरह से उसमें मार्क बनाना है जिससे कि हमारा जो बफर का फ्रेम है वहां पर हमें उसका जो मेजरमेंट है वो मिल सके। उसके बाद हमें नीचे की तरफ से इस तरह से उसको थोड़ा थोड़ा करके काट लेना है। तो हमारा जो शेप है वो यहाँ पर मिल चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने एक स्ट्रिप कट किया है एक सेंटीमीटर का, वही टीन का। उसको हमें ये पेन के ऊपर इस तरह से मोड़ लेना है। आप जिस शेप में बनाना चाहते हैं, मतलब जिस मतलब जिस साइज का, उसी शेप में यहाँ पर आप एक रोड इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा एक पाइप जैसा बन चुका है। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर उसको बफर के लिए यूज किया है। तो बफर का जो फ्रेम है इस तरह से हमें रखना है उसके ऊपर। तो उसके ऊपर हमें रखने के बाद उसको सोल्डर करना है। तो मैंने यहाँ पर एक सोल्डरिंग यहाँ पर एक पीस को कर लिया है। तो बहुत ही स्ट्रोंग बनता है यहाँ पर सोल्डरिंग करने से। तो सोल्डरिंग कैसे किया जाता है मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो उसके बाद तो दूसरा वाला पीस है तो हमें उसको थोड़ा सा यहाँ पर टिकाने के लिए सुपर ग्लू या फिर फेविक्विक के से उसको चिपकाना है। तो थोड़ा सा ही यूज करना है, बस यहाँ पर हमें उसको टिकाना है। उसके बाद हमें जो फ्लक्स है, सोल्डरिंग फ्लक्स आता है, जो पेस्ट भी बोलते हैं हमें, तो उसको यहाँ पर हमें चारों तरफ अच्छे से यहाँ पर लगा लेना है। उससे पहले हमें थोड़ा सा यहाँ पर सैंडिंग भी कर लेना है क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा खुरदुरा हमें उसके ऊपर जो शेप है, मतलब ये जो उसका शेप है उसके तो ऊपर थोड़ा सा खुरदुरापन यहाँ पर आना चाहिए, नहीं तो हमारा जो सोल्डर है यहाँ पर नहीं टिकेगा। तो उसके बाद हमें नॉर्मल जो सोल्डर वायर आता है उससे हमें उसको सोल्डरिंग करना है। तो देखिए फ्लक्स के चारों तरफ यहाँ पर हमें थोड़ा थोड़ा करके सोल्डरिंग को पिघला कर यहाँ पर लगाना है। तो जिस तरह से मैं वीडियो में दिखा रहा हूँ दोस्तों, उसी तरह से आपको भी करना है। अच्छे से चारों तरफ मिलाने से अच्छे से यहाँ पर लग जाएगा। तो ये जो पकड़ ये जो बनाता है वो बिल्कुल वेल्डिंग की तरह होता है, तो इसीलिए मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो देखिए ये कितनी अच्छी तरह से ये हमारा जो सोल्डरिंग है हो रहा है। इसी तरह से हमें चारों तरफ इसको कर देना है। तो हमारा जो सोल्डरिंग है ये हो चुका है। उसके बाद हमें उसको थोड़ा सा फाइल से घिस लेना है, क्योंकि जो हमारा जो सोल्डरिंग जो थोड़ा सा ऊपर नीचे हुआ था उसको हमें फाइल से अच्छे से उसमें घिस लेना है, ताकि ये थोड़ा सा स्मूथ भी बन जाए और देखने में भी अच्छा लगे। तो उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने जो नीचे की तरफ जो उसका Cow catcher रहता है, ये मैंने जाली वाला नहीं बनाया है, WDM-3D में जिस तरह से होता है उसी तरह से बनाया है। तो यहाँ पर मैंने पाँच एम एम दोनों तरफ से छोड़ते हुए दो कट लगाए हैं और सामने की तरफ उसको थोड़ा सा मोड़ लिया है। उसके बाद हमें जो कपलिंग का जो माउंटिंग है उसको लगाने के लिए चार होल इस तरह से लगाएंगे। तो यहाँ पर मैं जो कपलिंग यूज कर रहा हूँ वो स्क्रू कपलिंग है। तो देखिए दोस्तों, उसके बाद मैंने ये जो बफर बनाया है, बफर के लिए यहाँ पर उसी टेक्निक का यूज किया है, सोल्डरिंग किया है मैंने पाइप और एक सर्कल को। उसके बाद एक स्प्रिंग को भी उसके साथ सोल्डर कर लिया है और थोड़ा सा जो पीछे वाला हिस्सा है, मतलब जो तार है, उसको ज्यादा रखा है, क्योंकि हमें यहाँ पर उसको ये जो होल से यहाँ पर गुजारना है। तो इसको जो वायर यहाँ से निकला है तो उसको यहाँ पर मोड़ कर दूसरी तरफ भी हमें सोल्डर कर लेना है। तो ये हमारा जो सस्पेंशन टाइप का बफर बन चुका है, मतलब जैसे रियल में होता है। तो यह आइडिया आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में बताइए। ये आइडिया मैंने खुद से बनाया है। तो दोनों तरफ का बफर मैंने यहाँ पर लगा लिया है दोस्तों। देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये काम कर रहा है। तो ये हमारा काम यहाँ पर हो चुका है। उसके बाद हमें जो लोको का फ्रेम है उसके साथ ये जो सामने वाला बफर फ्रेम है उसको हमें लगाना है। तो यहाँ पर स्क्रू का इस्तेमाल कर रहा हूँ, वही छोटा वाला स्क्रू यहाँ पर मैंने होल बनाकर स्क्रू को अच्छे से यहाँ पर कस लेंगे। तो ये हमारा जो फ्रेम है सामने की तरफ ये लग, लग चुका है। उसके बाद दोनों तरफ में एक दो होल बनाया है, ताकि ये जो हमारा बार है जो सामने की तरफ जो रहता है उसको हमें यहाँ पर फिट करना है। तो इस तरह से मैंने जी आई वायर को मोड़ कर ये सामने वाला जो गार्ड है वो बना लिया है।
तो यहाँ पर हमें उसको जो होल में डालकर यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा सोल्डरिंग कर देंगे तो हमारा ये सामने वाला बनकर रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए ये लाइट का जो फ्रेम है उसको भी मैंने लगा लिया है और यहाँ पर जो कपलिंग का भी जो ब्रैकेट है उसको भी लगा लिया है। तो इसी तरह से दूसरे तरफ का भी बनाएंगे। तो ये वीडियो में इतना ही, मिलते हैं इसी तरह के एक एपिसोड में, तब तक के लिए धन्यवाद। और लाइक कीजिए इस वीडियो को, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कीजिए।